भारत के पैरा भाला फेंक एथलीट नवदीप ने पुरुष भाला फेंक F41 स्पर्धा में निजी सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के साथ स्वर्ण पदक अपने नाम किया। नवदीप ने अपने तीसरे प्रयास में सैंतालीस दशमलव तीन दो मीटर का थ्रो किया, जो उनका सर्वश्रेष्ठ थ्रो रहा। लेकिन इससे पहले नवदीप को रजत पदक विजेता घोषित किया गया था। बाद में ईरानी एथलीट बेत सयाह सादेक को अयोग्य घोषित कर दिया गया। इस कारण नवदीप का रजत पदक स्वर्ण पदक के रूप में अपग्रेड कर दिया गया। इसी के साथ भारत अब तक इस पैरालंपिक में सात स्वर्ण, नौ रजत और तेरह कांस्य पदक समेत उनतीस पदक जीत चुका है। चीन के पेंगजियांग चवालीस दशमलव सात दो मीटर को इस स्पर्धा का रजत पदक मिला। ईरान के बेत सयाह सादेक को बार बार आपत्तिजनक झंडा दिखाने के कारण अयोग्य घोषित कर दिया गया। सयाह ने अंतिम प्रयास में सैंतालीस दशमलव छह चार मीटर भाला फेंक कर नया पैरालंपिक रिकॉर्ड कायम किया, लेकिन अपनी आपत्तिजनक हरकतों के कारण उन्हें पदक गंवाना पड़ा। अंतर्राष्ट्रीय पैरालंपिक समिति के नियमों के अनुसार एथलीट स्पर्धा में किसी तरह के राजनीतिक इशारे नहीं कर सकते। सयाह को खेल के प्रति अनुचित व्यवहार के कारण अयोग्य करार दिया गया। नवदीप दो बार के ओलंपिक पदक विजेता नीरज चोपड़ा के गृहनगर पानीपत से ताल्लुक रखते हैं। उन्होंने बताया कि भाला फेंक स्पर्धा के लिए नीरज से ही प्रेरणा मिली। नवदीप ने बताया कि जब नीरज भाई ने जूनियर विश्व रिकॉर्ड तोड़ा तो मैंने सोचा कि वह भी हमारे शहर से हैं और मैं भी ऐसा कर सकता हूं। यह पुरुषों की भाला F41 श्रेणी में भारत का पहला स्वर्ण पदक है। F41 श्रेणी छोटे कद के एथलीटों के लिए है। नवदीप के इस स्वर्ण पदक के साथ टोक्यो पैरालंपिक खेलों में चौथे स्थान पर रहने की कसक दूर हो गई। आयकर विभाग में निरीक्षक के पद पर तैनात नवदीप ने साल 2017 में खेलना शुरू किया था। बीते लगभग आठ साल में उन्होंने राष्ट्रीय स्तर पर पांच बार पदक जीते हैं। उन्होंने इस साल की शुरुआत में पैरा विश्व चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता था। भारत पैरालंपिक के इतिहास में अब तक का अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन कर चुका है। भारत ने टोक्यो पैरालंपिक में पांच स्वर्ण सहित कुल 19 पदक जीते थे। नवदीप ने फाउल के साथ शुरुआत की और फिर दूसरे प्रयास में छियालीस दशमलव तीन नौ मीटर का थ्रो किया, लेकिन वो तीसरे प्रयास में सभी से आगे निकलने में सफल रहे और उन्होंने पैरालंपिक का रिकॉर्ड तोड़ा। पांचवें प्रयास में ईरान के बेत सयाह सादेक ने सैंतालीस दशमलव छह चार मीटर का थ्रो किया और नया पैरालंपिक रिकॉर्ड कायम कर दिया। नवदीप ने फिर चौथे प्रयास में फाउल किया।
जबकि पांचवें प्रयास में छियालीस दशमलव शून्य पाँच मीटर का थ्रो किया। इसके बाद अंतिम और छठे प्रयास में फाउल कर बैठे, लेकिन जब ईरानी एथलीट को अयोग्य करार दिया गया तो दूसरे नंबर पर रहे नवदीप के प्रदर्शन की बदौलत भारत की झोली में सातवां स्वर्ण पदक आ गया। नवदीप ने पैरालंपिक रिकॉर्ड थ्रो के साथ स्वर्ण पदक जीत लिया।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।